So hello friends, welcome back. ये है boat rockerz two forty five V two और ये सबसे ज्यादा Budget Product है बोट का। बोट के काफी सस्ते प्रोडक्ट्स में ये आता है और कभी कभी ऑफर्स में इसका प्राइस हो जाता है एट हंड्रेड रुपीज। नॉर्मली इसका प्राइस रहता है अप्रॉक्स थाउजेंड के करीब। सो, क्या इस बजट रेंज में ये प्रोडक्ट खरीदना सही रहेगा? क्या ये आपको सेटिस्फाइड कर पाएगा? क्या इसका ड्राइवर आपको एक बढ़िया बेस और साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कर सकता है? सो फ्रेंड्स, इन सारे क्वेश्चन का आंसर आपको आज की वीडियो में देखने को मिल जाएगा। और अगर फीचर्स के बारे में बात करें तो कमाल का फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल रहा है। फाइव पॉइंट जीरो ब्लूटूथ आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। नॉर्मली सारे जो टी डब्ल्यू एस होते हैं, टी डब्ल्यू एस में ही सिर्फ five point one, five point two Bluetooth launch हुआ है। नेकबैंड में सभी में अभी फाइव पॉइंट जीरो ही चल रहा है और इसमें आपको एट आवर्स का म्यूजिक प्लेबैक देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी खास बात, इसमें आपको ट्वेल्व एम एम का लार्ज ड्राइवर देखने को मिल रहा है फॉर बेटर बेस। और I P x five का भी वाटर रेटिंग आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, जिसपे हम लोग थोड़ी देर में टेस्ट करेंगे। और इसके माइक पे आज दो टेस्ट होगा। पहला कि कॉलिंग पे कैसा परफॉर्मेंस आपको ये प्रोवाइड करेगा, दूसरा आप अगर किसी को वॉइस चैट भेजोगे या फिर आप गेमिंग करोगे तब कैसा साउंड परफॉर्मेंस आपको ये प्रोवाइड करेगा। सो फ्रेंड्स, मेरे आज के रिव्यू के बाद अगर आपको ये प्रोडक्ट पसंद आए तो इसका amazon लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, आप डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन से परचेज कर सकते हो। And friends, don't forget to subscribe. So चलिए स्टार्ट करते हैं इसका unboxing. So friends, boat rocker two forty five का बॉक्स आपके सामने है और यहाँ पर आपको बोट स्पोर्ट का ब्रांडिंग देखने को मिल रहा है और इसके नीचे थोड़े इन्होंने अपने स्पेसिफिकेशंस को हाईलाइट कर रखा है, जैसे एच डी इंप्रेसिव ऑडियो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, I P x five का वाटर रेजिस्टेंस आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, वॉइस असिस्ट का भी फीचर्स है इसमें, पुश your limits इन लोग का टैगलाइन है और नीचे इन्होंने अपने मॉडल नंबर को हाईलाइट कर रखा है, रॉकर्स टू फोर्टी फाइव V two. और बॉक्स के साइड में आपको बोट का ब्रांडिंग देखने को मिल रहा है, दूसरे साइड भी आपको बोट का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। के पीछे के साइड इन्होंने अपने कुछ स्पेसिफिकेशंस को हाईलाइट कर रखा है, जैसे टोटल एट आवर्स का बैटरी प्लेबैक आपको ये प्रोवाइड करेगा, बिल्ट इन माइक आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, हंड्रेड एम ए एच का बैटरी है इसमें, फाइव पॉइंट जीरो ब्लूटूथ वर्जन आपको इसमें देखने को मिल रहा है, लाइट वेट है इसका, काफी ज्यादा स्टाइलिश डिजाइन है, ट्वेल्व एम एम का ड्राइवर है। और इसके थोड़े नीचे अगर आप आओगे तो इन्होंने अपने ब्रांड के रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखा है, जैसे इन लोग का address, customer care related information, phone number, email address. और आप इसका प्रिंटेड प्राइस देख सकते हो two thousand four hundred ninety rupees, लेकिन आपको ये प्रोडक्ट amazon पे मिल जाएगा थाउजेंड रुपीज का और कभी कभी ऑफर्स में इसका प्राइस हो जाता है एट हंड्रेड रुपीज। थोड़े ही साइड में इन्होंने प्रिंट कर रखा है कि इस पैकेजिंग के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिल रहा है। सो चलिए अभी इसको खोल के देखते हैं इस बॉक्स के अंदर हम लोग को और क्या क्या कंटेंट देखने को मिल रहा है। एक micro U S B charging cable आपको यहाँ देखने को मिल रहा है और दो जोड़ी एट टिप्स आपको इसके साथ देखने को मिल जाएगा डिफरेंट साइज के। कुछ पेपर वर्क आपको इसमें देखने को मिल रहा है। पहला है वारंटी कार्ड, आपको इसमें वन ईयर का वारंटी देखने को मिल रहा है और एक है यूजर मैनुअल जिसमें इसे यूज करने के सारे पैतरे और कुछ स्पेसिफिकेशंस इन्होंने छाप रखा है। और एक बोट का बुकलेट आपको इसके साथ देखने को मिल जाएगा जिसमें इसके ब्रांड एम्बेसडर का फोटो और कुछ प्रोडक्ट का फोटो इन्होंने छाप रखा है। सो अभी नजर डाल लेते हैं neckband की तरफ। जैसे कि आप लोग देख सकते हो बोट का ब्रांडिंग आपको यहाँ देखने को मिल रहा है और काफी अच्छा मैट कलर का फिनिशिंग आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। बहुत ज्यादा शाइनी नहीं है, मैट कलर है जो कि काफी अच्छा लुक रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पर आपको रबड़ का बेल्ट देखने को मिल रहा है, ये सिलिकॉन नहीं है। और यहाँ पर आपको तीन बटन देखने को मिल रहा है और इस बटन का फंक्शन भी काफी ज्यादा स्मूथ है। इसका प्रेस काफी सॉफ्ट है। एक micro U S B charging port आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो neckband पूरा फोल्डेबल है, इजीली आप इसे फोल्ड करके अपने पॉकेट में रख सकते हो जब आपको इसकी जरूरत नहीं होगी। और अभी आप इसके बर्ड्स का लुक देखो, इसके बर्ड्स का भी लुक काफी अच्छा है। ब्लैक मैट कलर का फिनिशिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, जिसे एक्टिव ब्लैक कलर भी बोलते हैं। और इसके पीछे के साइड आपको बोट का ब्रांडिंग देखने को मिल रहा है और एक सिल्वर कलर का रिंग भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में। इसका जो मैग्नेटिक इफेक्ट्स है उतना ज्यादा खास स्ट्रांग नहीं है, काफी ज्यादा नाजुक है इसका मैग्नेटिक इफेक्ट। सो, अभी मैं आपको इसका फंक्शन बता दूं। मल्टी फंक्शन बटन के एक प्रेस से आप कॉल पिक कर सकते हो, साथ ही में कॉल भी आप एंड कर सकते हो और सॉन्ग को प्ले या पॉज कर सकते हो आप। और इसे अगर आप टू सेकंड तक होल्ड करोगे तो आपका कॉल रिजेक्ट हो जाएगा। और इसी बटन को अगर आप स्टेप में तीन बार प्रेस करोगे तो वॉइस असिस्ट ऑन हो जाएगा। और प्लस माइनस का बटन भी आप देख सकते हो। प्लस माइनस के बटन को अगर आप स्टेप में दबाओगे तो वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज होगा और प्लस को अगर आप दबा के रखोगे तो नेक्स्ट सॉन्ग पे चले जाओगे, माइनस को दबा के रखोगे तब आप प्रीवियस सॉन्ग पे वापस आ जाओगे। और प्लस माइनस को एक साथ दबाने से आपका हेडफोन रीसेट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो two forty five V two का वेट है ओनली इक्कीस ग्राम और इसके बर्ड्स का वेट है अप्रॉक्स फोर ग्राम ईच, जो कि बहुत ही ज्यादा लाइट वेट neckband है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बोट स्टोन टू फोर्टी टू हो चुका है मेरे फ़ोन के साथ कनेक्ट, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो। और अभी हम लोग इस पे करेंगे water test. अभी आप सुन लो साउंड इसका। सो आप देख सकते हो कि बोट पूरी तरह से पानी में डूब चुका है और आप देख सकते हो अभी भी मेरे फ़ोन के साथ कनेक्टेड है boat two forty eight V two. So अभी इसको निकाल के देखते हैं कि क्या ये काम कर रहा है या ख़राब हो चुका है। तो फ्रेंड्स आपने देखा
तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि इसने water test सर्वाइव किया, इसके साइड में एक होल था जिस वजह से आप इसका इस्तेमाल स्विमिंग पूल के अंदर नहीं कर सकते, लेकिन आप इसका इस्तेमाल जिम में जरूर वर्कआउट के टाइम कर सकते हो। लेकिन फिर भी आपको इसे पानी से थोड़ा दूर रखना है क्योंकि इसमें मैंने आपको दिखाया कि काफी बड़ा एक छेद है।
सो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि हेडफोन यहाँ पे रेडी हो चुका है माइक के साथ और मेरा फ़ोन भी यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है two forty five V two के साथ। सो चलिए अभी करते हैं हम लोग इस पर लो लेटेंसी टेस्ट।
सो फ्रेंड, जैसे कि आप लोगों ने देखा इसमें अप्रॉक्स आपको टू सेकंड्स का लो लेटेंसी देखने को मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, ये ऑनलाइन गेमिंग के लिए तो है ही नहीं, पबजी जैसा गेमिंग आप इस पे नहीं कर सकते। आपको साउंड का डिले काफी लेट सुनाई देगा, गोली चलने के बाद आपको सुनाई देगा कि गोली चल गया। सो फ्रेंड्स, आप इसमें ऑनलाइन गेमिंग तो नहीं कर सकते, हाँ ऑफलाइन गेमिंग आप इसमें कर सकते हो फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि two forty five V two मेरे फोन के साथ हो चुका है कनेक्ट, और अभी जो आप रिकॉर्डिंग सुन रहे हो वो two forty five V two से ही रिकॉर्डिंग हो रहा है। और अभी मैंने अपनी माँ को कॉल लगा, लगा रखा है और जो रिकॉर्डिंग हो रहा है ये मेरे माँ के फोन में ही रिकॉर्डिंग हो रहा है, मेरे फोन में रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा। और जब मैं आपको ये वाला रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा तो डायरेक्ट ये वाला रिकॉर्डिंग उठा के वीडियो के नीचे डाल दूंगा, थोड़ा भी एडिटिंग नहीं करूंगा। वैसे मेरे आगे अभी एक टेबल फैन ऑन है जो कि थ्री की स्पीड में चल रहा है, अभी मैं इसको फाइव की स्पीड में चलाता हूँ और अभी आप सुनो कि कितना नॉइस खींच रहा है, नहीं खींच रहा है, और साउंड परफॉर्मेंस सुनो कि साउंड को कितना ये ले रहा है। तो अभी मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। तो अभी आप सुनो कि कैसा नॉइस है। वैसे मेरे रूम में अभी थोड़ा भी नॉइस नहीं है, एकदम साइलेंट रूम है मेरा अभी। तो आप सुनो कि कैसा है साउंड परफॉर्मेंस है इसका।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो boat rockerz two forty five V two है मेरे फोन के साथ कनेक्ट, और आप देख सकते हो व्हाट्सएप पे अभी रिकॉर्डिंग ऑन है। और जब आप किसी को वॉइस चैट भेजोगे तो सेम साउंड परफॉर्मेंस सामने वाले को सुनाई देगा जैसे आप लोग को अभी सुनाई दे रहा है। और अभी मेरे आगे एक सीलिंग फैन ऑन है, सो अभी मैं आपको सीलिंग फैन ऑफ करके दिखाता हूँ कि कैसा साउंड परफॉर्मेंस है। सो, मैंने कर दिया है सीलिंग फैन ऑन, और जब अभी आप सुनो कि नॉइस को कैसा खींच रहा है और साउंड का परफॉर्मेंस कैसा है इसका। और अभी भी रिकॉर्डिंग स्टार्ट है, और जब मैं आपको ये वाला फुटेज उठाऊंगा तो ये वाला फुटेज उठा के डिस्क्रिप्शन के नीचे डाल दूंगा, मतलब वीडियो के नीचे डाल दूंगा, बिना एडिटिंग के एकदम रॉ डालूंगा ताकि आपको रियलिटी पता चले। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो two forty five V two को मैंने गले में पहन रखा है, जो कि काफी अच्छा एक प्रीमियम सा लुक रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब प्राइस इसका कम है, लेकिन किसी भी एंगल से ये इतने कम प्राइस का नहीं लग रहा है, नॉर्मली एक्सपेंसिव ही लग रहा है। जैसे बोट अपने सारे प्रोडक्ट्स बनाता है एकदम वैसा ही इसका फिनिशिंग किया गया है। इसका प्राइस कम क्यों है? इसका प्राइस कम इसलिए है क्योंकि इसमें आपको एक फीचर्स है जो कि नहीं मिल रहा है, वो है स्नैप चार्ज। इसमें आपको स्नैप चार्ज का फीचर देखने को नहीं मिल रहा, बाकी सारे फीचर्स इसके कमाल के हैं। एट आवर्स का बैटरी प्लेबैक इन्होंने कहा है कि ये लोग प्रोवाइड करेंगे, और फ्रेंड्स अस्सी परसेंट वॉल्यूम में एट आवर्स का बैटरी प्लेबैक आपको ये प्रोवाइड कर रहा है। और इसमें आपको हंड्रेड एम एच का बैटरी देखने को मिल रहा है, जिसका चार्जिंग टाइम है अप्रॉक्स टू आवर्स। और फ्रेंड्स, अगर इसके साउंड परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो कमाल का साउंड परफॉर्मेंस आपको ये प्रोवाइड कर रहा है, एकदम बूम पंची बेस आपको इसमें सुनने को मिलेगा, और छरकार भी बहुत ज्यादा मस्त है, और इसका लाउडनेस भी काफी ज्यादा है। अगर आप कंपैरिजन करोगे बोट के दूसरे हेडफोन के साथ जो कि है two thirty five V two, triple three, उसके बाद three thirty five, three thirty, इन सब के साथ अगर आप इसका कंपैरिजन करोगे तो इसका लाउडनेस टेन परसेंट ज्यादा है। अगर मैं बोलूँ तो ये म्यूजिक लवर्स के लिए बेस्ट है। अगर आप सिर्फ म्यूजिक के लिए ही कोई neckband ढूंढ रहे हो तो ये बेस्ट है, कमाल का परफॉर्मेंस आपको ये प्रोवाइड करेगा। लेकिन बहुत ज्यादा हाई बेस होने की वजह से जब आप मूवीज या फिर सीरीज को नाइन्टी परसेंट के ऊपर देखोगे तो इसका बेस जो है कानों में थोड़ा मतलब थोड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, जिस वजह से आप इसका यूज अस्सी परसेंट के ऊपर नहीं कर सकते। वैसे इसका जो लाउडनेस है बहुत ज़्यादा लाउडनेस है, ट्वेल्व एम एम के ड्राइवर की होने की वजह से इसका लाउडनेस बहुत ज़्यादा, आप अस्सी परसेंट वॉल्यूम में सुन नहीं पाओगे, साठ परसेंट ही इनफ होगा। और साठ परसेंट सेवेंटी परसेंट में बहुत अच्छा कमाल का साउंड क्लैरिटी आपको प्रोवाइड कर रहा है। और इसका छनकार भी बहुत मस्त है, लेकिन छनकार का भी सेम प्रॉब्लम है, नाइन्टी परसेंट के ऊपर इसका छनकार कानों में थोड़ा चुभने लगता है, लेकिन साठ सेवेंटी एट्टी परसेंट में कमाल का साउंड परफॉर्मेंस आपको ये प्रोवाइड करेगा और आप इसे बिंदास खरीद सकते हो। और इसका कनेक्टिविटी का भी कोई इशू नहीं है, टेन मीटर्स के रेंज में कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा मस्त है। सो फ्रेंड्स आप इसे बिंदास खरीदो, पूरा फुल सेटिस्फेक्शन आपको ये प्रोवाइड करेगा। सो फ्रेंड्स ये था मेरा रिव्यू, इसे यूज़ करके मुझे कैसा फील हुआ वैसे मैंने आपके साथ शेयर किया। इसका इस्तेमाल मैंने दो दिन तक किया है। सो फ्रेंड्स thank you. अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें and friends don't forget to subscribe, और अगर शेयर करने लायक हो तो शेयर भी कर देना।